हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में Vibhor Steel Tubes IPO के थर्ड डे Subscription के बारे में। दोस्तों आज तीसरा दिन था और तीसरा दिन जो Subscription निकल कर आया है वो अपने आप में काफ़ी ज़्यादा जोरदार है। मतलब इस प्रकार का Subscription जो है वो हमने विटनेस किया है इस IPO के अंदर। मैड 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 Subscription हम कह सकते हैं। नंबर्स वाइज नो डाउट वो काफ़ी ज़्यादा ही दिखता है क्योंकि इशू का साइज़ काफ़ी स्मॉल था। तो इस वीडियो में बात करेंगे हर एक कैटेगरी के बारे में, भले वो एच एन आई हो, भले वो क्यू आई बी हो, भले वो रिटेल हो या एम्प्लॉय हो, कि इसमें अलॉटमेंट के चांसेस कैसे रहने वाले हैं। तो वीडियो को देखिएगा पूरा। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। So friends, Vibhor Steel Tubes IPO अब फाइनली क्लोज हो चुका है। अब इस इशू में कोई भी पैसा नहीं लगा सकता है। दोस्तों ये इशू 13 फरवरी को ओपन हुआ था और आज यानी 15 फरवरी को ये इशू क्लोज हो चुका है। 10 रुपए की इसकी फेस वैल्यू थी। प्राइस बैंड करीबन 141 से 151 रुपीस का कंपनी ने रखा था, बट 151 रुपीस का याद रखिएगा आपको एक शेयर मिलता हुआ नजर आएगा। अगर वो खुश नसीब आप निकलते हैं जिसको अलॉटमेंट मिल जाता है। कुल मिला के 99 शेयर्स आपको मिलते हुए नजर आएंगे इन अ सिंगल लॉट। 72.17 करोड़ का दोस्तों ये IPO था और ये पूरा का पूरा फ्रेश इशू था जिसकी लिस्टिंग कहाँ पर होगी, दोनों एक्सचेंजेस पर, बीएसई, एनएसई, ये तो हम जानते ही है। लेकिन अब बात करते हैं Subscription के बारे में। सो दोस्तों शुरुआत के दो दिनों में ये जो इशू था वो करीबन 109 गुना सब्सक्राइब हो गया था, दो दिन में 109 गुना। तो तीसरा दिन देखने का बहुत ज़्यादा यहाँ पर, अ, ये था कि किस प्रकार का Subscription है वो हर एक कैटेगरी में से आता है। क्यू आई बी पहले दो दिनों में 9 गुना सब्सक्राइब हुई थी, H N I category two seventy point nine two time subscribe हुई थी, retails ninety seven point nine zero time subscribe हुई थी, एम्प्लॉय कैटेगरी 85.93 टाइम सब्सक्राइब हुई थी। एंड टोटल मिलाकर 109 गुना ये जो इशू है वो सब्सक्राइब होने में कामयाब हो गया था मात्र दो दिन में। 109 टाइम्स, 109 टाइम सब्सक्राइब हो गया था ये इशू और हर एक कैटेगरी अपने आप में काफ़ी दमदार तरीके से सब्सक्राइब हुई थी। तो अब फाइनल डे किस प्रकार का Subscription रहा है, चलिए ये देख लेते हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं क्यू आई बी से। जिन क्यू क्यू आई बी से दो दिनों में इस इशू को 9 गुना सब्सक्राइब किया था, आखिरी दिन 191 टाइम सब्सक्राइब किया है। जी हाँ, 191 टाइम Subscription जो है वो रिसीव हुआ है। ऑलमोस्ट nine lakh fifty thousand shares offer किए गए थे और उसके सामने eighteen crore eighteen lakh forty seven nine forty seven thousand nine hundred fifty two shares के लिए जो एप्लीकेशन है वो हमको रिसीव होती हुई नजर आई। क्यू आई बी के द्वारा ज़्यादा पैसा नहीं लगाया गया इस इशू के अंदर। ओनली आप देख सकते हैं 2745 करोड़ जो है वो क्यू आई बीज ने डाले। अगर आप मेरे वीडियोस रेगुलरली देख रहे हो तो आपको मैंने एक ही बात कही थी कि क्यू आई बी ज़्यादा पैसा नहीं डालेंगे। क्यों? बिकॉज IPO का साइज स्मॉल है। जो छोटा इशू होता है उससे मैंने देखा है क्यू आई बी थोड़े से दूर ही रहते हैं, जैसे कि एग्जैक्टली यहाँ पर हुआ। बिकॉज दो हज़ार तीन हज़ार करोड़ क्यू आई बीज के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। आपने यहाँ पर क्यू आई बीज की तरफ से दस हज़ार करोड़ तो आसानी से हर IPO में आता हुआ देखा है, अट्ठारह हज़ार करोड़ तो आसानी से हर IPO में आता हुआ देखा है, जैसे रशी पेरिफेरल्स। लेकिन इस इशू में क्यों नहीं आया, बल्कि ग्रे मार्केट भी बहुत बढ़िया थी। रीजन सिंपल है, बिकॉज दोस्तों इस IPO का साइज स्मॉल था, इसलिए क्यू आई बीज उतने इंटरेस्टेड नहीं दिखते हैं जिन IPO का साइज ज़्यादा बड़ा नहीं रहता, बिकॉज वहाँ पर अलॉटमेंट के चांसेस बहुत कम होते हैं, पहली बात तो। दूसरी बात, क्यू आई बी ज़्यादा टी कैटेगरीज वाले आईपीओ में नहीं लगाते हैं, ये आ, हमेशा से देखा गया है। इसके बाद दोस्तों जो कैटेगरी आती है वो है एच एन आई कैटेगरी और यहाँ पर आया मैट पैसा 772 टाइम्स। जी हाँ, 772.35 टाइम्स दोस्तों जो है वो यहाँ पर H N I category subscribe हुई है। कुल मिला के 8,309 करोड़ रुपए एच एन आई से कंपनी को मिले हैं। अब अपने आप में आप देख सकते हैं कितना पैसा जो है वो एच एन आई ने डाला है। बात करते हैं हर एक कैटेगरी में, सबसे पहले इसमें बिग एच एन आई पे सो 754.37 टाइम दोस्तों big H N I category subscribe हुई है। कुल मिला के four lakh seventy four thousand share offer किए गए थे, लेकिन thirty five crore eighty three lakh twenty three thousand four hundred seventy one shares के लिए एप्लीकेशन आ गई। ऑलमोस्ट पाँच हज़ार चार सौ दस करोड़, जी हाँ, फाइव फोर वन जीरो करोड़ जो है वो एच एन आई कैटेगरी ने इस इशू में पैसा डाला है, इस तरीके का पैसा डाला है। इसके बाद जो कैटेगरी आती है वो है स्मॉल एच एन आई की, और यहाँ पर भी कहीं पीछे नहीं है। 808 टाइम्स जो है वो यहाँ पे small H N I category subscribe हुई है। कुल मिला के two lakh thirty seven thousand four hundred ninety seven share offer किए गए थे एंड उसके सामने nineteen crore nineteen lakh shares के लिए एप्लीकेशन आ गई और overall two eight nine eight crore जो है वो यहाँ पर पैसा डाला है किसने, स्मॉल एच एन आई में। तो अलॉटमेंट के चांसेस क्या रहने वाले हैं इस कैटेगरी के अंदर? देखिए स्मॉल एच एन आई में तो सिंपल सी बात है, 808 गुना सब्सक्राइब हुआ है तो हर 808 में से ही एक व्यक्ति को अलॉटमेंट मिलेगा। यानी अलॉटमेंट के आने के चांसेस आप खुद समझ सकते हैं कितने ज़्यादा यहाँ पर कम हो जाते हैं। बट नो डाउट हो सकता है कि आप वो किस्मत वाले निकले स्मॉल एच एन आई में जिसने इस इशू में लगाया और आप वो एक लकी पर्सन निकल जाए। लेकिन क्या है कि 808 में से एक व्यक्ति को याद रखिएगा जो अलॉटमेंट है वो मिलता हुआ नजर आएगा। उसके बाद जो कैटेगरी दोस्तों आती है वो है बिग एच एन आई की। बिग एच एन आई में सिंपल सी बात है दोस्तों, डिवाइड कर दीजिए इसको आप बाय फाइव से, तो कितना एक सौ इक्यावन के आसपास बनेगा। तो 151 में से दोस्तों बिग एच एन आई में एक व्यक्ति को अलॉटमेंट मिलेगा। 151 में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट जो है वो राउंड ऑफ करके बोल रहा हूँ मैं, मिलता हुआ नजर आएगा इस कैटेगरी के अंदर। इस प्रकार का यहाँ पर चांसेस होने वाला है, आप खुद समझ सकते हैं कितना ज़्यादा टफ है। 151 में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट आएगा बिग एच एन आई में, इस तरीके का यहाँ पर चांसेस होने वाला है, इस बात का ध्यान रखना है। इसके बाद दोस्तों जो कैटेगरी आती है वो है इंपॉर्टेंट जो है रिटेल कैटेगरी। दोस्तों रिटेल भी कहाँ पीछे हटने वाले थे, 200.97 टाइम्स जो है वो रिटेल ने इस इशू में पैसा डाला है। 200 टाइम्स स्पेसिफिकली सब्सक्रिप्शन जो है वो रिसीव हुआ है। रिटेल को सबसे ज़्यादा शेयर ऑफर किए गए थे sixteen lakh sixty two thousand shares and कुल मिला के thirty three crore forty one lakh twelve thousand five hundred twenty six shares के लिए एप्लीकेशन आ गई। और रिटेल ने कुल मिलाकर इस इशू में five zero four five crore rupees डाले हैं। रिटेल में allotment chances क्या रहने वाला है? देखिए रिटेल में भी सिंपल सी बात है, आप राउंड ऑफ कर लीजिए इसको अब 190 करके, 190 में राउंड ऑफ करके क्यों बोल रहा हूँ, रीजन सिंपल है बिकॉज काफ़ी लोगों ने मल्टीपल बिट्स लगाई होती है तो वो एप्लीकेशन एक ही गिनती है, तो मोटा मोटी हर 190 में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट जो है वो मिलने वाला है इस इशू में। यानी यहाँ पर भी देखिए अलॉटमेंट के चांसेस बहुत बहुत कम है, लेकिन अगेन हो सकता है कि आपकी किस्मत यहाँ पर बन जाए इस बार और 190 में से एक व्यक्ति आप निकल जाए। तो 190 में से एक व्यक्ति को इस इशू में दोस्तों अलॉटमेंट जो है वो लगता हुआ नजर आएगा। इस प्रकार के चांसेस इस इशू में यहाँ पर तो होने वाले हैं। कितने में से? 190 में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट यहाँ पर लगेगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है रिटेल के अंदर।
खास बात क्या है कि मैंने पहली बार देखा है कि एम्प्लॉय कैटेगरी रिटेल से ज़्यादा सब्सक्राइब हुई है। जी हाँ, 214.47 टाइम्स दोस्तों एम्प्लॉय कैटेगरी सब्सक्राइब हुई है। कुल मिलाकर 29,502 शेयर्स थे, ज़रूर काफ़ी कम शेयर्स थे, बट 63 लाख शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आ गई। 95 करोड़ के आसपास जो है वो यहाँ पर एम्प्लॉय कैटेगरी में पैसा डाला है। अब हो सकता है कि देखिए काफ़ी रिटेल लोगों ने गलती से एम्प्लॉय में पैसा डाल दिया हो, हो सकता है, बिकॉज इतना सब्सक्रिप्शन जो है वो अपने आप में देखिए थोड़ा सा हैरान करने वाला है, बिकॉज इस प्रकार के अगर वहाँ पर एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं तो ये तो बहुत अजीब सी बात है। बट ओवरऑल यही है कि दो सौ चौदह गुना जो सब्सक्रिप्शन देखने को मिला ये काफ़ी ज़्यादा हाई है, ये बात साफ यहाँ पर निकल के आती है। बट अगर यहाँ पे आपने लगा दिया है गलती से इस इशू में एम्प्लॉय कैटेगरी में, तो एक बात आप ध्यान रखिए, आपकी जो बिड है वो बेसिकली रिजेक्ट होती हुई नजर आएगी। इसका मतलब यही है कि आपको अलॉटमेंट तो छोड़िए, आपकी एप्लीकेशन को ही कंसिडर नहीं किया जाएगा। रीज़न सिंपल है, अगर आप कंपनी की एम्प्लॉय कैटेगरी एम्प्लॉय कैटेगरी में नहीं आते हैं तो फिर दोस्तों आपको यहाँ पर कोई भी हक नहीं था इस इशू में लगाने का। इन एम्प्लॉय कैटेगरी आप रिटेल में लगा सकते थे, एच एन आई कैटेगरी में लगा सकते थे, बट अगर आपने एम्प्लॉय में लगा दिया है तो फिर आपकी बिड रिजेक्ट हो जाएगी। इस बात का ध्यान रखिएगा, एम्प्लॉय कैटेगरी सिर्फ उन्हीं एम्प्लॉयज़ के लिए होती है जो उस पर्टिकुलर कंपनी में काम कर रहे हैं। आप कहीं के एम्प्लॉय है और आप सोचते हैं कि मैं भी एम्प्लॉय कैटेगरी के लिए एलिजिबल हूँ, ऐसा कहीं से लिखा हुआ नहीं है और कहीं होता भी नहीं है। इस बात को आपको ध्यान रखना चाहिए। एम्प्लॉय कैटेगरी में सिर्फ वही लगा सकते हैं जो उस पर्टिकुलर कंपनी के एम्प्लॉय है। इस बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है। बस टोटल मिलाकर दोस्तों जो इशू है वो सिर्फ 319 टाइम सब्सक्राइब हुआ है, यानी काफ़ी ज़्यादा Subscription जो है वो हमको रिसीव होता हुआ नजर आया। कुल मिलाकर thirty three lakh fifty four thousand shares company ने ऑफर किए थे और 107 करोड़ शेयर्स के लिए जो है वो एप्लीकेशन हमको आती हुई देखने को मिली। ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है कि कंपनी को ज़बरदस्त रिस्पांस मिला है। कुल मिला के सोलह हज़ार एक सौ नब्बे करोड़, राउंड ऑफ कर लीजिए सोलह हज़ार दो सौ करोड़ कंपनी के हाथ लगे हैं। और कंपनी को चाहिए कितने थे? मात्र 72 करोड़। 72 करोड़ भी पूरे नहीं, बिकॉज कंपनी ने एंकर इन्वेस्टर से भी रेस कर लिए थे, तो कंपनी को चाहिए थे मात्र मान लीजिए राउंड ऑफ करके पचास करोड़ के आसपास, और कंपनी को सोलह हज़ार करोड़ से ऊपर मिल गए। ये दिखाता है कि देखिए जो इशू में ग्रे मार्केट बढ़िया होती है, जहाँ पर लिस्टिंग गेन का उम्मीद होता है, वहाँ पर लोग पैसा डालने को तैयार है। लेकिन जहाँ पर प्रीमियम नहीं है, जहाँ पर मुनाफा होने के एक्सपेक्टेशंस नहीं है, वहाँ पर लोग पैसा नहीं डालते हैं। ये हमने कल भी देखा था जब दो आई पी ओज लिस्ट हुए, जना स्मॉल फाइनेंस बैंक और कैपिटल स्मॉल फाइनेंस बैंक, और आज भी हमने देखा यहाँ पर कि किस तरीके से इस इशू में जहाँ पर लिस्टिंग गेन होने की उम्मीद थी उस प्रकार का दमदार पैसा निकल कर आया। तो ये तो दोस्तों इस वीडियो में हमने इसके बारे में बात करी। बाकी याद रखिएगा अलॉटमेंट के जो चांसेस है वो आपको मैंने बता दिए। अलॉटमेंट की डेट कौन सी है? अलॉटमेंट की डेट है कल, यानी सिक्सटीन ऑफ फेब को आपको इस इशू का अलॉटमेंट भी आता हुआ पता चल जाएगा। तो कल का दिन याद रखिएगा इंपॉर्टेंट होने वाला है, बिकॉज कल आपको अलॉटमेंट भी इस इशू का पता चलेगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं दोस्तों ग्रे मार्केट पे। तो जब इतना मैसिव पैसा आएगा तो ग्रे मार्केट तो बढ़नी थी। फिर से दोस्तों 80 परसेंट के पार ग्रे मार्केट हो चुकी है। 81.46 परसेंट का करंट अब प्रीमियम ग्रे मार्केट है। मेरे हिसाब से तो दोस्तों जब लिस्टिंग होगी तो इससे भी ऊपर लिस्टिंग होने की एक्सपेक्टेशन से हो सकता है कि 100 परसेंट भी आपको मिल जाए, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बिकॉज जब इतना पैसा आता है तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है। बट हाँ, ये बात ध्यान रखिएगा, ये टी कैटेगरी का शेयर रहेगा तो हो सकता है कि लिस्टिंग के बाद भी अपर सर्किट लगा दे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि जिस तरीके का पैसा निकल कर आया, अगर इसके बाद भी लोग लिस्टिंग पर पैसा डालते नहीं है, स्पेसिफिकली मैं बात कर रहा हूँ एच एन की, तो फिर अजीब सी बात होती है बिकॉज सिर्फ लिस्टिंग इनके लिए पैसा आ रहा है, ये हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.